तो जिन बाद उसकी लाश एक मंदिर के खूलर में मिली है नाजधानी दिल्ली के गोकूलपूरी खाना शेत्र की गंगाविहार हलोनी में उसलोच संसरे खैल गई जब साहिल नाम के एक मासूं बच्चे की लाश मंदिर में रखे एक खूलर मी मिली फुलिस की माने तो साहिल की हत्तिया उसकी मां के प्रे मी नहीं की है फुलिस की माने तो साहिल एक दिन स्कूल से घर लोगते के बाद घर के सामने बने मंदिर में खिलने की बाद कहकर घर से निकल गया लेकिन उसके बाद घर वापस नहीं लोगा जिस पर काफी तलाशने के बाद उसके परिजनों ने उसकी दुशूकी की रिपोर्ट दर्ट करवा दी इसी बीच दो दिन बाद मंदिर की सफाई के दौरां कुछ लोगों को अचानक बगू आने लगी और जब उन्होंने एक पुलर को खुला तो उसके अंदर एक बच्चे की लाश देखकर उनके खोश भूट गए पाग में उस बच्चे की पच्चा साहिल के रूप बेकर दुगई उधर इस खटना की जानकारी मिलने के बाद जब पुलिस ने मामने की जान बिन की तो जान्च के दौरां उसका शक्त साहिल की मां की प्रें मुतर गया और इस आदार पर जब पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर उससे सक्ति दिखाई तो उसने अपना धुना हग कबूर लिया एक बच्चे के कदल की घटना को सुचा कर आरोपी को गिरफ़तार करने के बाद अब पुलिस उसके खिलाफ करी कारवाई की तैयारी कर रही है कि दिल्ली से इस्रार एंवान